हेलो गाइज वेलकम बैक तू माई चैनल सो गाइज आप देख सकते हैं आज मैं आपके लिए फिर से को नियु धमाके दार टॉय कलेक्शन का वीडियो लेके आया हूं गाइज आप देख सकते हैं आज मेरे सामने यहाँ बहुत ज़्यादा डिफरेंट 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 टाइप के टॉय रखे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ बहुत ही अमेजिंग एयर बैटल गन रखी है यहाँ बहुत ही अमेजिंग आरसी कार रखी है जिसका प्राइज थिंग थाउजन रुपीज के आसपास होगा यहां पर एक गन है यहां पर बहुत ही हाइली डिमांडीड अपसरा की डिजाइनर किट है मुझे बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे थे कि मैं किसी और चीज़ के अन्वोक्सिंग कर तो उसका नाम मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं वीडियो का लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी वीडियो और भी देखना चाते हैं चैनल पर जाके देख सकते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको दिखाऊंगा वो ह हाँ से पहले हम इसकी टेप अटाते हैं और इन बर्ड को बाहर निकालते हैं ये देखो गाईज वाओ इसकी पैकिंग कुछ इस तरह किया तो मैं इसको सैड में कर लेता हूँ और गाईज ये देखो एक बर्ड ने छोटा बेबी बर्ड ले रखा ये देखो है ना अब बड़ा वाला है ये भी एक सापनर है यहां से पेंचल को सार्प कर सकते हो इसके पिछे यहां पर हैंडल लगा हो और यहां पर ट्रे हैं जिसके अंदर कफ़रा होता है देखो मैंने पहले इससे पैंसिल को सार्प कर गर देखाते हूं यह किस तरह से celebrate करता tutaj तो गयजि ये देखो पैंसील मेरे हाथ में, पहले इस से पैंसील को सार्प करते हैं, इसके पीचे पैंसील हमने कुछ इस तरह अद आलनी है, है ना, और गईllo日 ये देखो, यहां से पैंसील आराम से सार्प हो जाएगी, मतलब जो छोटा बेवी बढ़ है वो भी पैंसील को स सारफ करता हुआ इसको यहां पे रख लिए और गई देखो हमारी पैंंसिल को तोड़ लिय से लगाना है अच्छे से सअ कर लेने और इसको हुँ मांतों ओर हमी पैंसिल सारफ हो रही है मैं आपको दिखाता हूं आधिaskaर हो गई यह देखь लिए यह देखो वाउ इसने पेंसिल को कितना जादा स्मूदली सार्प किया है आप देख सकते हैं है ना मतलब जो इसके दोनों सार्पनर है यह वाले दोनों अच्छे तरीके से वर्क करते हैं यह मुझे 150 रूपीज का मिलागा इस पूरा सेट जिसके अंडर दो-दो सार्पनर है आप देख स इस ब्लैक पैंटर वाला चावी का चल्ला यह थिंक मुझे 90ज का मिला है मेटल क्वालीत के साथ आता है कारीज आप देख सकते हैं अंदर से ब्लैक पेंथर लिखा भी हुआ है यह देख सकते हैं इसके अंद लिखा भी हॉव 있는데 में इतना ज़ання झाफिका चल्ला आपको यहाँ पे कुछ इस रखा एक प्यारा सा इरेजर का सेट इसको मैं उपन करके आपको दिखाता हूँ इसके अंदर एक रोबोट है यह देखो गाईज वाव कितनी अमेजिंग चीज है पहले आप यह देखो एक रोबोट यहाँ पे रखा हुआ है और कुछ तीन चार इंस्ट इसको इसके इसका इसके अपिंधा लिघा सकते हैं auर का सब्सक्राइज पार्ट है इसको भी स्के और कर बसल्रिए और THIS कुछ गाया हैं यहां से मैंने इसका तीसरा पार्ट लगा लिया है यह देखो इसको भी हम हटा के यह वाला भी लगा सकते हैं यह सारी इसकी गंसे इंस्टूमेंट से आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का रोबोटिक एरेजर हमारे आथ में पीच में मिली है और कई यहां देखो इसको आधी और आधी आधीक कोशने से सायद यहां से धिया इसको हुँर सकते हो इसके अंडर पैसे कुछ नहीं किट disso जादा amazing है यह sound and light का चला करें क्या क्या साउंद आता है और किस तरह से work करती है वाव काइज यह देखो इसके प्यारी लाइट जलती है इस देखोा आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लाइट जलती है और कितना amazing sound आता है और इसका यह वाला part किस तरह से मूग करता है गाई यह देखो वाव कितनी ज़्यादा अमेजिंग है गाई है ना और गाई सबसे सेफ गन है क्योंकि इसके अंदर साउंड आता वो रियल गोलियों जैसा आता है और ये किसी को नुकसान नहीं पहुंचाती है तो छोटे बच्चों के लिए बहुत है यह देखो यह देखो है ना कितनी ऑस्तम है अगर आपने कभी इस तरह की साउंड एंड लाइट वाली गन ही यूज किये तो कॉमेंट में बताना बहुत ही प्यारा इसका डिजाइन है और और यह बहुत ही प्यारी दिखाई भी दे रही है इसके बाद हमारे पास है यहा को लांच करती है अब गाइस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करने मैं आपको दिखाऊंगा कि इतनी ऑसम गन कीस तरह से वर्क करती है कैसे कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं तो इसके अंदर में कुछ इस तरह के बहुत सारी चीज़े मिलती है जो कि प्लेंस है और गन है पहले बॉक्स को यहां पे रख लेते हैं आप इसको इसको इसके ओपर रखते हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ जो हमारी गन को कैसे वर्क करती है सबसे बहे गैज यह ऊटेगो इसके अंदर जो प्लेन है वो हमें कुछ इस तरह के प्लेन देखने को मिलते हैं इए आप कुछ इस रहिए थीं चार प्लेन मिलते हैं अलग-अलग कलर वाले अलग-अल Allen डिजाइन वाले पहती बहुत प्यारी गान है आप देख सकते हैं कितनी amazing कहना है है ना यहां पर हमें plane को लगाना पड़ता है और एक साथ हम 3-4 plane इसके अंदर लगा सकते हैं एक दो तीन तीन plane हम इसके अंदर एक साथ लगा के launch कर सकते हैं और क्या लॉंच करने के लिए हमें simply इसको load करना होता है और ऐसे चलाना होता है यहां से मैंने इसको लोड किया और यह देखो वाउ है ना अब देश इतने अब मैं आपको पहले एक प्लेन लगा के चला के दिखाता हूँ उसके बाद सारे प्लेन लगा के चला के दिखाँगा देखो यहां से हमें इसको लोड करने है कुछ इस तरह से है ना और यहां पर जो यह प्लेन है इसको कुछ इस तरह से स्लाइड करते हैं यहां पर इसके अंदर श्टक करते हैं यहां पर यहां पर मैं इसको श्टक करता हूँ और गाईज यह देखो मैंने इसको लगा लिया अच्छे ज़्यादा दूर चला गया है तो जब मैं आपको ने इसके अंदर 2-3 plane कैसे लगाते हैं और कैसे कैसे हम उनको launch कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं देखो पहले हम इसको load करना है load करने के बाद हमें इसके अंदर planes लगाने है देखो यहां से plane को लगाना है कुछ इस तरह से और slide करते वे इसके अंदर यहां पे set कर दिना है guys और guys यहां पे set हो गया है अब हम इसको यहां से उठाना है थोड़ा सा यह देखो कुछ इस तरह से और दूसरा plane भी slide करके इसके अंदर set कर देना ये देखो कुछ इस तरह से plane अंदर जाएगा उसके लिए गाज़ मैं इसको launch करके रखना मतलब load करके रखना पड़ेगा वीडियो का बिल्कुल भी skip मत करना थोड़ा complicated है अब देख सकते हैं दो दो plane मैंने इसके उपर लगा लिए और कितने ज़्यादा awesome दिखाई दे रहे हैं और यहां से मैंने इसको कर लिए set अब देख सकते हैं तीन plane इसके अंदर हम लगा चुके हैं overall आप इसका design देखो कितना awesome है है ना plane लगने के बाद तो guys इस stretch में काफी अदर beautiful दिखाए दे रहे हैं मैं आपको चला कर दिखाता हूं guys actual में इसकी range ना बहुत ज़्यादा है मैं आपको screen में नहीं दिखा पा रहा हूं बढ़ यह बहुत दूर तक launch हो जाता है तो एक तो मैंने लगा लिया है launch करते है three two one go यह देखो guys wow कितने awesome तरीके से इसने plane को launch किया है और पहले हम इसको load करना है है और इस plane को यहाँ पे लागे कुछ इस तरह से set कर देना और guys यह देखो three two one go यह देखो guys wow मतलब कमरे में बहुत दूर तक plane चला गया है और पहले हम इसको load करना है और इस plane को यहाँ पे set करके इसको अच्छे से set कर देना अब चला के दिखाता हूं यहाँ पे चला के दिखाता हूं guys three two one go यह देखो guys कितनी power के साथ इसने इसको hit किया है है आप देख सकते है plane launcher वाली gun कितनी ज्यादा amazing है यह बहुत ही प्यारी दिखाई भी देती है और बहुत ही ज्यादा powerful भी है मुझे इसे use करने बहुत ही आदा मज़ा आया अगर आपको ही मज़ा आया तो comment में जरूर बताना है इसके बाद guys मैं आपको दिखंगो हमारे पास है यह पे कुछ इस तरह काई पॉपट वाला toy यह देखो यह पॉपट वाला star है यह आपको 50, 60, 70, 80 रुपीज तक का भी मिल सकता है सबसे अमेजिंग बात है guys यह देखो आप इसको कितना भी बेंड कर लो यह खराब नहीं होता है यह सबसे जादा amazing बात है यह देखो आप इसको खोल लोगे दो दो बारा से सही हो जाएगा और इसके पॉपट बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करते है guys यह देखो आप द girls के लिए बहुत amazing Mickey Mouse वाला कुछ इस तरह का पर्स विद पॉपट यह देखो यह पर्स भी और यह पॉपट भी है यह देखो इस तरह की चीज़ आपको काफी कोशनी मिलें कि इसका size देखो size बहुत चोटा है बट आपको यह 150 रुपीज तक का मिल सकता है अब मैं इसको open कर करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या क्या खास बात है सबसे पहले गाईजी देखो इसके पॉपट बहुत अच्छे तरीके से वर्क करते हैं पीछे भी हैं आगे भी यहां पर बने हुए यह Mickey Mouse वाला डीजाइन है इसके अंदरा पैसे कॉइन वगरा कु कितना उस्सा मैं आप देख सकते हैं वाउ यार अब गाईज गर्ल्स के लिए बहुती स्पेसल चीज बन गई है अगर आप को यह पसंद आई तो कॉमेंट में जरूरू बताना इसको मैं यहां पर रख लेता हूं और हमारे पास हैं यहां पर कुछ इस रख बहुत ही 59 इसका प्राइज है और ओवरॉल जो इसकी पैकिंग है कुछ ऐसी दिखाई देती है यह देखो जल्दी से मैं इसको ओपन करता हूं यहां पे इसके ओपर लिखाओ है कि क्या क्या चीज हमें इसके अंदर मिलने वाली है जल्दी जल्दी ओपन करते हैं मैं आपको वन दिखाता हूं यह दोनों साइड से अलग-अलग है यहां से यहां से कलरफिल है इसका नाम डूल कम्बो पैंसिल है यह देखो भूति स्पेसल लगाई जो देखने में कितनी जादा अमेजिंग दिखाई दे रही है इसको मैं आपर देख लेता हूं और हमें इसके अंदर मि इसको बाहर निकालके आपको दिखाता हूँ ये देखो वाव है ना कितनी सारी color pencils है इसके अंदर और इन pencils को सार्प करने के लिए यहां पर हमें एक सार्पनर मिलता है और जो हमारी color pencils है वो देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा हो समय ये देखो red and green color की मेरे हाथ में और color कितने ज़्यादा bright colors है guys वाव यार मुझे बहुत ज़्यादा पसंदा ये colors है ना और इसको हम यहां पर रख लेते हैं और हमारे पास हैं यहां पर कुछ इस तरह की अपसरा की 2B, 4B, 6B pencil लिए देखो ये drawing pencils होती है जो कि light, dark और extra dark यूज की जाती है ताकि जो आपकी artwork का drawing है वो अच्छे तरीके से बन सके यह देखो यहां पर अलग-अलग pencil के पर अलग-अलग चील के देखो यह 4B pencil है यह 6B pencil है और यह वाली 2B pencil है guys यह देखो है ना तीनों pencil अलग-अलग है और इन तीनों के work भी अलग-अलग है और यह हमें एक ही set के अं 35 रूपीज तो जल्दी से इसको open करते हैं और guys यह देखो वाव है ना कितने सारे colors है colors का size मैं आपको दिखायता हूं यह देखो बहुत यह बड़ा इसका size है और color आप देख सकते हैं कितने bright bright colors है और कितने ज्यादा colors है इसके अपर लिखा है total 16 colors हमें इसके अंदर देखने और guys यह देखो वाव कितने amazing colors हैं guys मतलब इसके अंदर अलग अलग type के colors आपको देखने को मिल रहे हैं यह oil pestles color है और जितने भी यह color आपको दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर इन सभी का use अलग अलग है और यह बहुत ही awesome तरीके से अलग अलग तरीके से work करते हैं और हमे इसके अंदर बहुत ही प्यारी सी सार्पनर देखने को मिलता है यह देखो है ना और इसका जो color और combination और डिजाइन है उस सच में काभीले तारीफ है बहुत ही unique है अगर आपने इस तरह के अपसर का साइप में यूज किया तो comment बताना और guys हमारे पास है यहां पर अपसरा की हमें इसके अंदर मिलता है दो pencil एक scale एक jumbo eraser और एक jumbo sharpener ये देखो guys एक 22 rupees की kit में हमें बहुत सारी चीज़े देखने को मिलती है तो guys इसको भी हम यहां पर रख लेते हैं और guys हमारे पास हैं यहां पर इसके अंदर और और बी चीज़े मतलब 199 rupees की kit में हमें बहुत ज़्या 10 rupees 10 rupees में 3 eraser एक blue eraser है एक dark pink eraser है और एक yellow color की eraser है काफी beautiful है इसको भी हम यहां पर रख लेते हैं और हमारे पास है यहां पर कुछी इस तरगा एक drawing notebook यह देखो जिसका price होने वाला है 35 rupees और guys यह देखो इसके अंदर बहुत सारे blank pages है मतलब drawing करने के लिए तो बहुत यह amazing kit है guys यह यहां पर आप देख सकते हैं काफी कुछ आप अपने बारे में यहां पर लिख सकते हैं और बहुत ही amazing है so guys 199 rupees की kit में इतना ज्यादा समान हमें देखने को मिलता है कि guys मजा ही आ गया और guys अगर आपने इस तरगी kit कभी use किये तो comment बताना है और guys आप देख सकते हैं मेरे पा उपर घासों के उपर पानी में और कहीं भी आप इसको चला सकते हैं मैं आपको बताता हूं कैसे यह देखो यहां पर इसके सौक एब्जरवर देख सकते हैं और दोनों टायरों में लगे में देखो कितने जादा इसके टायर प्रेस हो जाते हैं overall आप देख सकते हैं कुछ ऐसी यह दिखाई देती है और डिजाइन के लिए यहां पर एक्स्ट्रा टायर लगा हुआ है मैंने आपको इससे पहले भी तीन आलगा लाग इसी डिजाइन वाली मतलब दिखा रखे हैं जो कि रोग क्लैंबिंग कार्स होती है है ना उनका डिजाइन अलग लगता टायर आप देख सकते हैं यह देखो टायर को मैं दबा रहा तो टायर दब भी जा रहा है और टायर का डिजाइन देखो गाई और यह बहुत ही ब्यूटिफल तरीके से लेफ्ट राइट होके भी चलती है मैं आपको इसका रिमोट कंट्रोल दिखायता हूं इसके अंदर बैटरी इसके अंदर लगा लिए और यह दूसरी बैटरी भी मैंने इसके अंदर लगा लिए और यह दूसरी बैटरी भी मैंने इसके अंदर लगा लिए इसको हम यहां से बंद कर लेते हैं और यह थोड़ा अच्छे से बंद नहीं हुई है यह देखो इसको मैंने कर लिया है द्गा where MacBook क沒事 क्षेर करने यह देखो आगे भाग रही है अब यह कि अगर आप ने स्था रिमोट कंट्रोल वाई फी जो 01 कार देखिए तो कॉमेंट सそれでは deux हो यूज कि तो क्あと कि यह देखो ल्एस्क पक्रना चाहें तो यहाँ पर एक steering लगा हुआ है यह देखो इससे आप इसको left right कर सकते हो गाई यह देखो और गाई इसकी बैटरी इस डाउन है अच्छे तरीके से वर्क नहीं कर रही है हाँ गाई इसकी बैटरी इस डाउन है मुझे इससे charge करना पड़ेगा तो चले गाई मैं इसको charge करता हू और आपको first base की performance दिखाता हूं कि किस तरह से work करती है तो गाई इसको चला के देखते है किस तरह से perform करती है और गाई यह देखो वाओ कितने ज़्यादा amazing तरीके से perform करती है इसके tire का size देखो गाई बोड़ी के हिसाब से tire बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और गाई जिस त पर आसे चलती है इससे चलाने मज़ा बहुत ही ज़्यादा आता है जैसा कि आप देख सकते हैं काफी amazing इसका control है है और गाई इसको डिजाइन है वो मुझे सच में बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और गाई आप देख सकते हैं मैं इसको चला रहा हूं यहाँ पर टकर लगा रही है आप यकिन नहीं कर सकते हैं सामने से अगर आप देखोए तो आपको बहुत यहादा मज़ा आएगा मतलब यह किस चीज़ को पुस्क करने की कोशिज कर रही है तो इसके पीछे वाले टायर हवा में उठके गूम रहे हैं है ना कितनी ज़्यादा amazing है और गाई स्ट्राइट आगे पीछे हर तरफ इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है मतलब इसकी performance overall बहुत ही ज़्यादा amazing है अगर आपको भी गाड़ी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू करना है इसका design तो amazing है जो इसकी performance है वो भी सच में काबिले तारीफ है है ना अगर आपने benten alien वगरे सब कुछ यहाँ पर बना हुआ है और गाईज यह देखो यह actual में एक calculator वाला benten geometry box है यह आपको 200 रूपी से भी ज़्यादा का मिलेगा अब यह महंगा क्यों है मैं आपको बताया तो यहाँ पर इसके अंतर बहुत सारे compartment बने में और यहाँ पर calculator बना हुआ है और आप इसको off भी कर सकते हैं on भी कर सकते हैं और reset भी कर सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल calculator वाला pattern अच्छे से बना हुआ है आप गाईज मैं आपको बताता हूँ चार pattern यहाँ पर एक दबाएंगे तो यहाँ पर सार्पनर खुलेगा कुछ चीज तरह से दूसरा दबाएंगे त इसके अंदर है ना नॉर्मल जमेटरी बॉक्स नहीं है यह बहुत ही इस पेशल जमेटरी बॉक्स है और यहाँ पर भी आप देश सकते हैं काफी ज्यादा स्पेस हैं यहाँ पर आप अपनी नेमेंड क्लास लिख सकते हैं है ना अगर आप Benton के फैन है तो यह जमेटरी है है ना मुझे बहुत ज्यादा पसंद लगा इस बेंटर तो इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूं और हमारे पास है यहाँ पे कुछ इस तरह है बहुत ही अमेजिन सा पुलिस वाला डाइकास्ट कार का सेट जिसके अंदर में टोटल पांच कार देखने को मिलती है जिसका प्राइज है 400 रुपीज यह मैटल की कार से यहाँ पर आप देख सकते हैं डाइकास्ट कार लिखा हूआ है इस तरह के मैंने आपको पहले भी बहुत सारी कार के सेट दिखाएं में तो आज मैं आपको पुलिस वाला सेट दिखाता हूँ यह देखो सबसे पहले हमें इसके इस तरह के पुलिस गाड़ी मिलती है जिसके छे टायर नीचे लगे में और यह मैटल क्वालिटी वाली है यह देखो है ना अगर आप इसको सालो साल यूज करोगे तो यह खराब नहीं होगी यह सबसे ज़्यादा स्पेसल बात है और आप देख सकते हैं पुलिस यहाँ प करते हैं और काफी बड़ा इसका साइज भी है यह देखो यह वाली बिल्कुल अलग डिजाइन वाली है यह देखो है ना वाओ पुलिस फोर्स यहाँ पर लिखा हुआ है और यहां पे देखो कुछ इस तरह की एक और गाड़ी है यह देखो यह दो मुझे फाइटर टेंक वाली लग दिखो यहां पर इसके उपर गन भी लगी हुई है और ओवरॉल आप देख सकते हैं कितनी अमेजिंग है नॉर्मल गाडियों में देखो इसमें चार टायर है इसमें भी चार टायर्स है यह देखो वाव और यहां पर हमें एक्चुल वाली पुलिस कार देखने को म पास-पास है मतलब एक पर एक कार का प्राइज आप देख सकते हैं कितना जादा है है अगर आपने कभी इस तरह भी डाइकास्ट कार्स यूज कियें तो कॉमेंट में बताना इसको मैं यहां पर रख लेता हूं और हमारे पास है यहां पर कुछ इस तरह बहुत ही अमेजिं और कई देखो यहां पर एक फ्रीज है यहां पर मिक्सर ग्राइंडर और यहां पर एक कप है आप देख सकते हैं टोटल हमें इसके अंदर एक दो तीन चार पांट छे साथ साथ अलग अलग डिजाइन वाली इरेजर्स देखने को मिलती है देखो यहां पर लिखा भी हुआ किचन इरेजर्स है ना और गईज अगर आप इससे पैंसिल का लिखावा इरेज करना चाहो तो बहुत ही अच्छे तरीके से इरेज करती है क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ही जादा होती है और इसकी क्वालिटी के हिसाप से इसका प्राइज होता है आई तिंक मुझे 70 विजगा बिलावा इसको मैं यहाँ पर रख लेता हूं और हमारे पास हैं यहाँ पर एक आउल यह देखो गाई च्छोटा सा क्यूट सा आउल है ना और गईज आप देख सकते हैं यह क्या है अगर मैं इसको यहाँ से ओपन करूँ तो गाईज यह देखो इसके अंदर यह आपे double sharpner लगे हुए है जो कि pencil को अलग अलग तरीके से sharp करते हैं एक pencil को long point sharp करते है एक pencil को short point sharp करते है जिससे कि आप pencil को अलग अलग तरीके से use कर सकते हो और अगर हम इसको बंद कर लें तो 99% लोग यह नहीं बता पाएंगे guys यह क्या है देखने में यह owl जैसा है और guys मेरे पासना आज काफी सारे double sharpner है देखो एक है guys कुछी इस तरह का कार वाले design वाले double sharpner यह देखो इसके अंदर दो-दो sharpner लगे है यहाँ पे दो-दो छेद है एक pencil को long point sharp करेगा एक pencil को short point sharp करेगा इन sharpner का जो प्राइस है वो guys 2230 rupees के आसपास होता है क्योंकि इनका design बहुत ही और guys यह देखो इसके अंदर भी double sharpner लगे है यह देखो है ना और इसका design आप देख सकते हैं कैसा इसका design बहुत ही unique सा यहाँ पे देखो छेद है एक बड़ा छेद है एक छोटा छेद है इसलिए pencil को अलग-अलग तरीके से sharp करते है और guys यह देखो यहाँ पर हमारे पास इसको बंद कर दिया यह देखो कितना unique सा इसका design है ना बहुत ही प्यारा लग रहा है guys देखने में इसको हम यहाँ पर रख लेते हैं और guys बहुत सारे toys मैंने आपको दिखाए है और आज मैं आपके लिए बहुत ही unique सा toy लेके आया हूं यह देखो जिसके अंदर मिलता है ब kitchen set मेरे हाथ में और एक kitchen set के अंदर में कितना सारा समान देखने को मिलता है तो जल्दी से इसको open करते है और guys यह देखो यहां से इसकी packing आप देख सेते हैं बहुत ही awesome इसकी packing है ताकि समान इदर दर ना भागे क्योंकि से अंदर समान कुछ जादा ही quantity में है और guys यहां से मै इसकी बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ां में इसके अंदर देखने को मिलती है एक kitchen set में क्या क्या होना ची मैं आपको दिखाया तो देखो कुछ इस तरह की बास्केट देखने को मिलती है एक पानी वाली bottle देखने को मिलती है यह देखो यह तो आप मेंसे काफी लोगों देखी होगी यूज करेए और एक lunch box देखने को मिलता है जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है और कुछ इस तरह का wine वाला cup देखने को मिलता है इनकी quality देखो बहुत अच्छी quality है और गाई यह देखो एक seven up drink वाला देखो कुछ इस तरह का can देखने को मिलता है और गाई सकते हैं कुछ इस तरह की दो दो प्लेट हमें देखने को मिलती है और बहुत एमेजिन सा रोटियां रखने वाला कुछ इस तरह का टिफन बॉक्स मिलता है जो भी किचन में यूज किया जाता है और गाई देखो चीजे इदो अधर भाग रही है कुछ इस तरह की basket मिलती है सबजियां रखने वाली और गाई देखो रोटियां बेलने वाला चकला मिलता है और गाई यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का एक चाकू मिलता है और बहुत सारी चीजें गाई इतनी चीजें कि एक साथ दिखाने में बहुत ज़ादा मेहनद लगती है और यह देखो इसके अंदर में कुछ इस तरह का गैस देखने को मिलता है यहाँ पर चार चार कप देखने को मिलता है एक दो तीन चार और कुछ इस तरह का एक देखो टिफन बॉक्स मिलता है है ना सबजिया रोटिया रखने के लिए और गैस कुछ इस तरह की एक गाड़ी मिलत के लिए और गाईज आप देख सकते हैं एक किचन सेट के अंदर में कितनी सारी चीज़े देखने को मिलती हैं टोटल में आपको काउंट कराते हैं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उन्निस बीस इकिस अलग अलग चीज़ें हमें इसके अंदर देखने को मिलती है तो मुझे परसनली बहुत ही जादा पसंद आया गाई यह सेट और गाईज यह देखो हमारे पास है यहां पर कुछ इस तरह का एस्ट्रोनोट डेस्क लेडी लेंप यानि कि एक लेंप है इस तरह का लेंप मैं आपको पहले भी दिखा चुक हूँ यहां पर देखो अलग अलग कलर में आपको यह अवेलेबल हो जाएगा तो पहले मैं इसको उपन करता हूँ बाहर निकालता हूँ आपको दिखाता हूँ और इसको यूज कैसे हम कर सकते हैं यही मैं आपको बताता हूँ देखो बॉक् केवल को सेड में करते हैं और इसको रेडी करते हैं यह यहां से पैंसिल डालेंगे तो पैंसिल को सार्प कर सकते हैं जो कच्रा है वह भी बाहर नहीं पहलेगा तो पहले इसको बंद जलती है अब मैं आपको यूज करके दिखाता हूँ देखो एक बार मैंने इसको ऐसे किया तो गाई यह नॉर्मल LED लैंप की तरह बार कर रहा है इसकी रोसनी भी मैं आपको चेक करा हूँ और अगर हम इसको यहां करते हैं तो गाई देखो कलर चेंजिंग लाइट इसके अंदर जलती है अलग अलग लाइट सा भी जलने वाली है यह देखो है न और देखो दुबारा से इसका कलर चेंज जोगा अब यह ब्लू हो गई है तो गाई मैं आप उसको अंधेरे में यूज करके दिखाता और गाई यह देखो कितनी रोस्नी है मतलब सारी चीज़े आपको अच्छे से विजीबल हो रही होगी जो कि इसकी लाइट से हो रही है अब उसका दूसरा फीचर तो अगर मैं इसके बटन को इधर करता है तो गाई यह देखो कलर चेंजिंग लाइट इसके अंदर जलती ह है है ना सब्सक्राइजिंग बात है आप इसको चार्ज करने के बाद 5-6 दिन तक कंटीन्यू यूज़ कर सकते हो यह देखो है ना अभी ब्लू लाइट जल रही अभी लाइट चेंज जो के देखो अलग कलर में कनवर्ट हो जाएगी यह देखो वाव अब यह थोड़ा ग्र अगर आपको यह study lamp पसंद आए तो comment बताना और आप जेख सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारे different type के toys दिखाएं इन सभी toys में से आपको कौन सा toys सबस्यादा पसंद आए इसका ना मुझे comment बताना वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक चैनल को subscribe करना क्योंकि ऐसी वीडियो में लगाता आपके लिए बनाता रहता है तो अगर मिलते हैं नहीं वीडियो में मैंजिंग अन्बॉक्सिंग साथ तब तक लिए खाएं कुर्ण बाई बाई गाई